तो पिछले क्लास में हमने पिछले वीडियो में देखा था अब अपन पढ़ेंगे इसी के आगे का जो कि कहलाते हैं सर्ड्स जिसे हिंदी में कहा जाता है करणी अब यह होता क्या है यह समझने के लिए पहले एक सवाल समझते हैं माल जीजे सवाल यह है कि कोई एक संख्या है X X के पावर 4 है 625 ठीक है अपन घाताम तो पढ़े हुगे पावर पढ़े हुगे ते समझ में आएगा आपको कि कोई नंबर है जिसके घात में है या जिसके पावर में है 4 और equal to है 625 और मैं आपसे कहूं अगर यह ऐसा है तो X equal to क्या होगा ठीक X equal to क्या होगा तो पिछले वाले अच्छा यहां पी तीस ओर समझने वाली बात है लास्टा मैंने आपको बताया था कि X के पावर में 0 होता है तो वह हो जाएगा लेकिन अगर X के पावर में 1 होगा तो क्या होगा वो X की रहेगा यह बात हमको जानना चाहिए ठीक है पता होना चाहिए कि किसी भी संख्या है किसी भी संख्या है इसके पावर में 0 होता है तो वो 1 हो जाता है लेकिन किसी भी संख्या के पावर में 1 होगा तो वो संख्या नहीं बदलेगा ठीक है इसका इस्तमाल हम भी यहां पर करने वाले हैं ओके वापस से आते हैं सवाल में x की पावर x का घात है 4 तो 625 निकलता है तो x क्या है तो अगर मैं आपसे पूछूँगा कि सवाल क्या है x क्या है दोनों का मतलब तो सेम ही होगा X equal to या X की power 1 equal to करूँगा तो दोनों का मतलब सेम ही होगा ठीक तो मैं चाहता क्या हूँ मुझे X के घाट 4 पता है मुझे X के घाट 1 निकालना है तो क्या करूँगा मैं X के घाट 4 है तो मैं इस पे 1 बटा 4 का घाट और चड़ा दूँगा क्यों चड़ा दूँगा क्योंकि मुझे पता है भीया X की power M इसके power में N हो जाता है तो X की power M into N हो जाता है तो यहाँ पर क्या होगा X की power 4 इसके power में 1 बटा 4 तो यह हो जाएगा x की power 4 into 1 बटा 4 जो कि cut के मुझे मिलेगा x की power 1 ठीक तो मैं क्या करूँगा x की power 1 निकान लेके लिए क्या करूँगा x की power में 4 है उस पे मैं एक और घात चड़ा दूँगा 1 बटा 4 अब मैंने यहाँ पे किया है तो मुझे यहाँ पे भी करना पड़ेगा तो मैं यहाँ पे मिलिखूँगा 625 के power या घात में 1 बटा 4 तो मुझे मिलेगा 625 के घात 1 बटा 4 तो अगर मैं 1 को हटा दूँगा तो मुझे x की value मिल गई चा 625 के घात 1 बटा 4 लेकिन घात में 1 बटा 4 या 1 बटा 5 या 3 बटा 6 लिखना उतना easy नहीं रहता उतना comfortable नहीं लिखता तो इसको denote करने के लिए एक अलग सा चन्न बनाया गया चन्न क्या बनाया गया इस एक बटा 4 को यहाँ से हटा दो 625 इसकी उपर पे छट बना दो ठेक छट बना दो और कितना है 4 तो यहाँ पे लिख दो आप 4 बस तो आपका x क्या हो गया 625 रूट 4 इसको हम क्या लिखते हैं 625 अंडर रूट 4 या 4th रूट कहते हैं या इसको यह भी कहा जाता है 625 का 4th रूट या इससे कह सकते हैं 625 का चौथा मूल घंद मूल चांटर आप मूल तो यह मूल निकालना जासे हो गया वरग निकालते हैं अब अपन वरग निकाल रहे थे तो वरग की जगह पे वरग मूल निकालते हैं वैसे यहाँ पर चौथा मूल निकालना यह कहलाएगा इसका मतलब मतलब क्या हुआ कभी भी आपको यह साइन या ऐसा कुछ दिखाई दे कि कोई भी एक संख्या है A, B, C, D, कोई भी और उसके पावर में कुछ है इस तरह का मतलब उसके हूट में है मूल में कुछ ऐसा इस साइब का आपको साइन दिखेगा इसका मतलब आप एक ऐसी संख्या की तलाश में है जिसको चार बर गुड़ा किया जाए तो हमें यह संख्या मिले मतलब वही होगा कि कहीं पे भी आपको मिले 625 रूट 4 इसका मतलब क्या होगा आपको एक ऐसी संख्या चाहिए जिसका 4 बर या 4 बर गुड़ा करने पे उसी संख्या को उसी से 4 बर गुड़ा करने पे हमें यह संख्या मिल जाए ठिक वैसी संख्या कौन सी यह वैसी संख्या है 5 क्योंकि 5 का 5 का 5 का 5 का आपस में गुड़ा करने संब को मिलता है 625 तो इसका मतलब हो जाएगा पॉंच तो ऐसी संखिया जिसका चार बर खुद से गुड़ा किया जाए तो आपको 625 मिले ये दर्शाता है ये नमबर इसे ही कहा जाता है करणी इसे ही कहा जाता है सर्ट्स ठीक है सिंपल है मुश्किल नहीं है इसके भी कुछ नियम है जो अभी आपन देखेंगे इन नियमों को ध्यान में रखेंगे जब आपन को सवाल को हल करना हो ख़ई है चलिए note करीए इसके लिंए इसरे पर पर성प तो अभी यह नियम अबन देखते हैं, क्या के नियम है इसके, बहुत सिंपल है, एक एक नियम को समझेंगे, पढ़ेंगे और एक्जाम्पल तो हम इसके आएंगे, ठीक है? तो सबसे पहला नियम, जैसा आपने पावर इंडिसेस में पढ़ा था, वैसे यहाँ पे आपको मिलेगा, सबसे पहला नियम क्या है? एक की पावर, एक बटा एंड, देखो, कहीं बेभी आपको किसी एक संख्या की पावर में जो मिले है, वो बटे में मिले है, भिन में मिले, इसका simple मतलब होता है root A की power N for example कहीं बेभी आपको बिलेगा 25 की power 1 बटा 2 इसका simple मतलब है 25 का root 2 हाला कि جद रूट 2 होता है TOnings वहाँ पे 2 नहीं लिखा जाता ठीक है ? रूट में कभी भी 2 होता है TO forms 2 नहीं लिखा जाता दो से ज्यादा होता है तब लिखा जाता है मतलब 25 के पावर एक बटा दो है तो इसको ऐसे लिखेंगे वही 25 के पावर एक बटा तीन होगा तब जाके हम लिखेंगे 25 के पावर में तीन क्यों? क्योंकि केवल ये लिखना 25 इसका मतलब ही होता है 25 के power में एक बड़ा 2 यहाँ पे कोई भी संख्या नहीं है मतलब उसको वरगमूर या स्क्वार रूट कहा जाता है तो कोई संख्या नहीं है मतलब 2 होगा 2 से ज्यादा होगा तब हम यहाँ पे लिखना चालो करेंगे तो कोई भी संख्या होगा मालते हैं 20 20 के power में है मान लेते हैं 4 तो यह हो जाएगा 20 के power एक बड़ा 4 और यह दोनों आपस में interchange होंगे यह लिखा है मतलब इसका यह होगा यह लिखा है इसका मतलब यह होगा ठिक note करिएगा ध्यान से तहला नियम यही कहता है अगला नियम देखते है जो आपने सेकेंड इयम है वो क्या है देखो A की power में N इसके power में N अब आप समझो A की power में यह root में N है उसके power में N है मतलब कहीं पीबी एक A है इसके हमने अर्ड़ी एक root निकाल लिया nth root या nth moon निकाल लिया और बाद में इसके पावर में N चड़ा दिया मतलब हम करके रहे हैं इस अंद्रवाले का मतलब क्या होता है एक की पावर एक बटा N इसका मतलब तो यही होता है और इसका मतलब क्या होगा इन सबके पावर में N तो अपने पहले पढ़ा हुआ था कि A के पावर में M हो उसके पावर में N हो तो क्या होगा A की पावर M into N हो जाएगा यह आपस में बुड़ा हो जाएगे वैसे ही यह भी आपस में बुड़ा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा यह हो जाएगा A के पावर एक बटा N into N तो क्या बचा एक की पावर में कुछरी बच्चा आप मतलब वन बच्चा क्योंकि ये तो आपस में कड़ गया वन हो गया ठीक वैसे भी मोलता देखा जाए तो अपन एक दूसरे की जो विपरी टैक्शन है उसी को पर एक साथ करें दिये ला तो यहाँ पर ए बच्चेगा ठीक है ये कुल्म लाकिया आपका ए बच्चेगा ध्यान से नोट करते जाएएगा एक्जामपल के साथ में अगले में आते हैं इसके एक्जामपल भी अपन देख लेते हैं पच्चिस का मान लीचे मैं निकालना चाहता हूँ तीसरा थार्ड मूल या थार्ड रूट और मैं इसका कर दूँगा तीन गुरा मैं क्या कर रहा हूँ पच्चिस का पावर में कर रहा हूँ एक बड़ा तीन और इसके पावर में कर रहा हूँ तीन बेसिकली क्या बचा 25 क्यों क्यों कि एक बड़ा तीन का गुड़ा होगा इस तीन से यह यह कट गए मुझे क्या मिला खाली 25 ठेक एक्जामपल समझ में आएगा सिंपल है इसको मिटा रहूं अगला आपन देखते हैं थर्ड वाले जो अपना है जो अपना तीसरा नियम है जो थर्ड नियम हूँ समझने वाली बात है बहुत सिंपल है जैसा अपन ने पावर में पढ़ा था बस वैसे ही कुछ यहाँ पे आजाएगा वहाँ पे भी अपने पढ़ा था, A की पावर, B की पावर, A into B, जैसे भी अपन N में, सिम वैसे, यहाँ पे अपन देख लेते हैं, A, B, दोनों के खात में, N, दोनों के पावर में, N का रूट चड़ा हुआ है, ठीक है, इसको मूल कहेंगे, रूट कहेंगे, न, A, B, दोनों गुड़ा में है, दोनों के में, रूट चड़ा हुआ या मूल चड़ा हुआ है, N का, या Nth मूल चड़ा हुआ है, तो क्या हो जाएगा, यह दोनों आपस में बट जाएंगे, A, K, ऐसा हो जाएगा, into B, बहुत सिंपल नियम है, दोनों में, अगर दोनों गुड़ा में है तो यह अलग-अलग हो जाएंगे, तो भी वैसे ही काम करेगा, या अपने पहले भी पढ़ा हुआ था, इंडिसे वाले पावर वाले में, वैसे ही कुछ मिलता जुलता आपको, यहां पे भी मिलेगा, इसका इस्तेमाल हम करेंगे, question को बनाने में, for example, समझ लेते हैं आपर, मा लिजए, पांच इंटू आठ है, और इन दोनों के में, यह है, तीसरा मूल, थर्ड मूल है, तो यह हो जाएगा, पांच थर्ड इंटू आठ, थर्ड, ठीक, simple, बहुत मुश्किल नहीं है, मैं चिंता गरो, questions बहुत आसानी से बन जाएंगे, मैं बताओंगा आपरों को, आ जैसा आपने पहले भी देखा तो वैसे कुछ आपको मिलेगा, देखो, जो मैं हमेशे कहता हूँ, यह दिखने में भैयानाग दिखता है, है नहीं भैयानाग, कैसे, है क्या, ए का, अपन निकालेंगे एन अथ मूल, इसका हम निकालेंगे एम मूल, एन चढ़ा मूल में, मत होता, थोड़ा लंबा खिंचाता है, यह चीज़ यहाँ है, इसका मतलब क्या हो रहा है, एक पावर में यह एक बढ़ा एन हो जाएगा, यह से पर चढ़ा हुआ है, एक बढ़ा एम हो जाएगा, ठब आपाने बढ़ा होँआ है इसको, अब यह दोनों आपस में गुड़ा होंगे एक पावर में क्या होगा एक बटा एन इंटू एक बटा एम क्या हो जाएगा एक पावर में एक बटा एक बटा एम एन एम एन आपस में बड़ा हो जाएंगे तो एम एन हो जाएगा जिसको मैं कैसे लिख सकता हूँ A के पावर में M N लिख सकता हूँ बस वही चीज़ यहां पर लिखा हुगा है ठीक यह आपस में ऐसे हो जाएंगे इसके बाद यह ऐसा हो जाएगा ठीक है दिखें इन सब को हमको ध्यान में बस इसलिए रखना है क्योंकि हमसे सवाल बन जाएं बहुत ज़्यादा हमको इन में शोध नहीं करना है PhD नहीं करना है एक्जाम में questions बनने चाहिए इन कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो थोड़े typical होते है पर हम चाहते हैं कि भाईया बस यह एक्जाम में हमसे बन जाए तक कि नंबर आ जाएं selection हो जाए तो इस पर ज्यादा हमको शोध में नहीं जाना है मैं पहली आपको बता रहा हूँ बहुत समय जाएगा आपका बना आगे जाते हैं अगला नियम देखते हैं यह आपका नियम चौथा था ठीक है यह चौथा नियम था इसके अग्जम्पल भी आपे देख सकते हो चाहो तो चलो अगला एक्जम्पल अगला नियम देखते हैं इसको मिठा रता हूँ पांचवा नियम पांचवा नियम फ्रैक्शन पे आ गया है कभी भी ए बटा बी हो इसके फ्रैक्शन का उपर में मूल हो एन का तो वही मतलब हो जाएगा एक ए घात यह ए पे आजाएगा अपॉन ए इस पा बी इस पे भी आजाएगा थिक ऐसा पने पहले पढ़ा हुआ था बस यह dोनों पे आ जाएगा यही अपने को देगना है यहाँ पर क्या हो जाएगा A बड़ा B है हमको पता है यह घात छो मूल आता है ुसको कैसे लिखते हैं एक घात एक बड़ा N लिख देते हैं या आप इसको चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो A के उपर में एक बड़ा N अपॉन सब का मतलब एक ही होता है तो यह नियम है इनको नोट करिए आप लोग ध्यान से पढ़िए अगले वीडियो में हम इन से जोड़े questions को बनाएंगे क्योंकि एक्जाम में एक यह दो questions बिलकुल आते हैं तो हमें questions को तो बना नहीं पड़ेगा ठीक है स्टार्टिंग करेंगे हम simple सवालों से इसके बाद हम tough सवालों में जाएंगे ओके ठीक है मिलते हैं अगले वीडियो में